अगली तालिबा जूनियर गुरूप से मुमिन गर्ल्स हाइ स्कूल भिवन्डी से शेख सारा इमरान दो इसका नमबर है सीरियल नमबर दो शेख सारा इमरान जनाब सद्र, मुजजज अहले मिजान और सामईन इकराम मुबाईल फून एक ऐसा आला जो सार समंदर दूर बैटे अपने अजीज और अकारिब के दिल की आवाज उनी के दिलों में उतारता है सद्राली वकार कितने तूटे दिलों को मिलाया, कितने रिष्टों को जोडा लेकिन सद्राली वकार, इसी आले ने कितने खांदानों के चिरागों को गुल कर दिया इसी आले ने कितने राप्तों को खत्म कर दिया एक ही कमरे में बैटे, मा, बहन, भाई, बेटी, यहाँ तक के मिया बीवी भी एक दुसरे से बात तक नहीं करते इसी आले ने इनसान को एक ही कमरे में बंद होने पर मजबूर कर दिया ये मुबाइल फोन का जुनुन नहीं तोर क्या है याद रखिये है दिल के लिए मौत मशीनों की हुकूमत है दिल के लिए मौत मशीनों की हुकूमत एहसास मुरववद को कुचल देते हैं आलाद सद्राली वकार अगर मुबाइल ना होता तो इतमाम रिष्टे एक साथ बैठ कर कुछ गप्पियों में मसरूफ होते मगर मुबाइल फोन ने शराफ़त और तमीज में पसे पुश्ट डाल दिया यहां तक कि इसकी घंटियां खाना इंकाबा और मस्जिद नवी में सुनाई देती हैं सद्राली वकार हम आर्जू करते हैं कि हम खाना काबा की जारत करें मगर अफसोस कि हम वहां पहुंचने से पहले ही मुबाइल फोन निकाल कर सेल्फियां बनाते नजर आते हैं सद्राली वकार इस जुनून में गर्क क्या बड़ा क्या चोटा क्या बुड़ा क्या जवान क्या जाहिल क्या आलिम हर कोई इसका दिवाना है जुनून और दिवांगी इस हद तक बढ़ चुकी है कि मुबाइल के बिना किसी का एक पल करार नहीं होता आदमी जहां भी हो जिस हार में भी हो चाहें जरूरी काम ही क्यों न कर रहा हो लेकिन हर मिनट पर वो अपनी नजरे चुड़ा कर अपने मुबाइल फोन की स्क्रीन की दरफ देखने की कोशिश करता है जैसे कि गोया मुबाइल फोन उसके जिसम का हिस्सा बन चुका है ये मुबाइल फोन का जुनून नहीं तो है मुजज़ सामईین मेरी इस तकरीर का लफज लफज हकिकत हर्फ हर्फ सच्चाई है इसके जुनूर ने बच्चों को अपने वालिदयन का नाफर्मान बना दिया इसके जुनूर ने बेहयाई को आम कर दिया इसके जुनूर ने एक बड़े भाई को कमसिन छोटे भाई के हाथों कतल करवा दिया इसके जनूर ने कितनों को जैनी बिमार, कितनों को पागल कर दिया वो पेशिलफ जिता जिसे ने रुला दिया है तुझे संभाल खुद को, अभी दास्तान बाकी है अगर शोशल मीडिया की बात की जाए, जहां नौजवान असल टिक टॉक में को गई है बिंते हुआ जिसे पर्दे के अंदर होना चाहिए था, वो पर्दे के सामने बड़ी बेहाय के साथ अपने जिसम की नुमाइश करती नजर आ रही है हमारी नौजवान नसल, दिन, रात, मुबाइल, फोन का इस्तेमाल करके बरबाद हो रही है हाजरीने मैफिल, अगर हम इस जुन में मुक्तला ना होते तो इन्ही में से किसे ने मरिया मुक्तार बनना था तो किसे ने अरफात करीम, इन्ही में से किसे ने कुतुब अदीन एवग बनना था तो किसे ने टिपू सुल्तान यही मैसे किसे ने मुहंबत बिन कासीम जैसा किरदार बना था तो किसे ने उमर फारू जैसा मुंसिफ मगर आज वो मुबाइल फोन में कच्छा बदाम जैसे गाना सुनते हुए नजर आते हैं सद्राली वकार मैं पूछना चाहती हूँ मजलिस में बैटे हर एक शक्स से क्या हम इस शैदानी आले के बैर अपनी जिन्दगी का तस्वर कर सकते हैं खुदारा अपने दिल पर हाथ रखकर मुझे जवाब दीजिए है नहीं न मुझे बताईए कि हमारे असलाफ और आबावाजदाद ने काम्याब जिन्दगे नहीं गुजारी क्या मुबाइल फोन की वज़ा से उनकी जिन्दगी में कुरा कावटे दर पेशाई नहीं बिल्कुल नहीं जनाबे वाला सद्राली वकार जिन नौजवानों को अच्छा निसाब तालिम देना था उन्हें मुबाइल फोन के लटस्ट मॉडल दिये जा रहे हैं अगर मुबाइल फोन का जनौन हम पढ़ना चाता तो एकबाइल के शाहिनों के हाथ में किताबे होती इस नफसानफसी के दोर में अगर हम मुबाइल फोन के जनौन के जनौन ने हम सबको इस बात से बेखबर कर दिया है के मेरा जनून ही मेरे लिए जहर बन गया मेरा जनून ही मेरे लिए जहर बन गया मैं जिन्दा तो हूँ मगर अंदर से मर गया शुक्रिया खुदा आफिस सारा इमरान मैं महतरम अफजाल अन्सारी साहब से दर्खास करता हूँ कि आप इस तालिबा को इनाम से नावाजें हमारे दर्मियान जोगेश वरी से साबिक चीफ मोडेटर अर्भी जबान की फर्जाना शाहिट साहबा यहां तश्रीफ लाई है मैं आपका खेर मगदम करता हूँ और दर्खास करता हूँ कि आप सीधें यहां स्टेज पर चली आए